तो वो ऐसा शो करते हैं कि वो कस्टमर के पाले में खड़ा है। का टारगेट है वो कौन है? वाइफ है कि ये हॉट लीड है, जल्दी क्लोज होने वाली डील। ये समझना जरूरी है कि कंज्यूमर की साइकोलॉजी क्या है। हाँ जी नमस्कार। सबसे पहले तो आप सभी के कमेंट्स मेरी टीम भी पढ़ रही है, मैं भी चेक कर रहा हूँ, और कमेंट्स पढ़ने के बाद ना बहुत खुशी होती है कि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं। आपके प्यार के लिए सबसे पहले हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों के लिए क्यू एंड ए सीरीज जो हमने शुरू की थी अपने वैल्यूएबल सब्सक्राइबर और व्यूवर्स के लिए, उसमें मैंने कहा था कि आप अपना प्रश्न पूछें। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप business से रिलेटेड पूछ रहे हैं, और मैंने ये भी कहा था कि अगला वीडियो आप में से पूछे गए किसी एक प्रश्न को लेकर हम लोग बनाएंगे। तो अभी किसी व्यक्ति ने एक क्वेश्चन पूछा है कि भाई सर हमें ये बताएं कि हम लीड जो हमारे पास आती हैं, क्योंकि हमारे अलग अलग तरीके हैं जिनसे हम business में लीड जनरेट करते हैं, चाहे हम ब्रांडिंग करें, प्रमोशन करें, marketing एग्जीक्यूटिव भेजें, एडवर्टीजमेंट चलाएं, पोस्टर लगाएं। मैंने कई वीडियोस बनाए हैं कि कितने तरीके हैं एडवर्टीजमेंट करने के, प्रमोशन करने के, marketing करने के लिए। वो सब कुछ आपने कर लिया और बहुत सारी लीड इकट्ठी कर ली। अब जो सीखना है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या है? लीड को कैसे सेल कन्वर्जन में कन्वर्ट करें, मतलब leads को sales में कैसे कन्वर्ट करें, इस विषय पर आज हम बात करने वाले हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछा गया है वो यही पूछा गया है। तो चलिए बात करते हैं लीड को sales में कैसे कन्वर्ट करें। तो आपको पता ही है कि आपकी लीड जो होती है वो तीन तरह की है, जैसे hot lead, warm lead and cold lead. Hot lead वो है जिसमें आपको लगता है यार ये बंदा तो, ये क्लाइंट तो ना तुरंत डील हो जाएगा, तो वहाँ पर क्या है वो आपको हॉट लीड में आप मार्क कर लेते हैं। अच्छा एक बात मैं आपको बता भी देता हूँ जिसको नहीं पता है, सबसे पहले जो आपकी सारी leads है ना, जब आप उनको फॉलो अप करते हैं तो आपको लगभग आइडिया हो जाता है कि ये हॉट लीड है, जल्दी क्लोज होने वाली डील है, तो उसको अलग से मार्क कर लें। और वार्म लीड मतलब जिसकी पॉसिबिलिटी ये अगले एक हफ्ते में, दस दिन में, पंद्रह दिन में, एक महीने में, अगले दो तीन महीने में जो डील कन्वर्ट होने की पॉसिबिलिटी है उसको वार्म लीड में कन्वर्ट लिख लें। और तीसरा जिसको आपने लग रहा है ना कि यार ये तो खाली एक इंक्वायरी ले रहा है या जानकारी ले रहा है, लेकिन ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आज के समय में ना किसी बंदे के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपको बिना मतलब में कॉल करके जानकारी लेगा। क्या आप बेकार में बहुत सारे नंबर गूगल पे सर्च करके जानकारी खुद लेते हैं? नहीं लेते ना। आप केवल उसी चीज़ की जानकारी लेते हैं जो प्रोडक्ट या सर्विस आप खुद खरीदना चाहते हैं। तो आप ये कैसे कह सकते हैं जिसने इंक्वायरी की है वो मेरे लिए वेस्ट लीड है? लीड कभी वेस्ट नहीं होती, उसकी डिज़ायर है, उसकी डिज़ायर को नीड में कन्वर्ट करना है और उसकी नीड के साथ ही डील क्लोज करनी है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। अगर इस साइंस को आपने सीख लिया ना तो जो सेम leads आपके पास आ रही हैं उसका कन्वर्जन बहुत अच्छा आएगा, और हम तो चाहते हैं आपकी sales लीड का कन्वर्जन अच्छा आए। तो चलिए स्टेप्स की बात करते हैं, क्या करना है। सबसे पहला जो काम करना है, जो सबसे एसेंशियल काम है, वो क्या है? अंडरस्टैंड, Need of your client, अपने ग्राहक की ज़रूरत को समझो। प्रॉब्लम पता है क्या है, जो sales टीम है ना उनका एक ही काम है, केवल अपनी सेल के लिए पिच करना। लीड आ गई, सेल के लिए पिच करना, सेल के लिए पिच नहीं करना। सबसे पहले ग्राहक की ज़रूरत को समझो, वो किस बजट की चीज़ चाहता है, किस क्वालिटी की चीज़ चाहता है, कब चाहता है। दूसरा, ये जानने की कोशिश करो कि who is the decision maker, कि जिसने लीड फीड की है ना उसकी डिज़ायर कब है, कब उसको प्रोडक्ट की नीड है, ये समझो। दूसरा, उसको क्लोज कौन करेगा। जैसे मान लीजिए आप कोचिंग इंस्टीट्यूट की leads को फॉलो कर रहे हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के पेरेंट्स का डेटा आपके पास है, तो स्टूडेंट्स के बारे में आप बता रहे हैं, कोर्स के बारे में बता रहे हैं, उनके बेनिफिट के बारे में बता रहे हैं, तो यहाँ पर डील क्लोज कौन करेगा? पेरेंट्स, ठीक है। या किसी बच्चे ने लीड फीड कर दी, आप उसको बहुत सारा कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, फी के डिस्काउंट के बारे में बता रहे हैं, डिसीजन कौन लेगा? उसके पेरेंट्स। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि डील को क्लोज कौन करेगा? उसके पेरेंट्स। ऐसे ही बहुत सारे बिजनेसेस में ना आपको ये पता लग जाता है कि इसका डिसीजन मेकर कौन है। जैसे हमारे वाले केस में फैमिली के कुछ लोग मिलने आते हैं, घूमने आते हैं, शोरूम देखते हैं, प्रोडक्ट देखते हैं, पर डिसीजन मेकर कौन है? जो पेमेंट करेगा। और डिसीजन मेकर में जो ड्रीम है उसको डिजायर में कौन कन्वर्ट करेगा? वो है उसकी वाइफ, क्योंकि हम बनाते हैं स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन, तो वाइफ उसको फोर्स करेगी कि हाँ मुझे ये किचन बहुत पसंद है, और हस्बैंड जो है वो डिसीजन मेकर है। तो हमारा जो फॉलोअप का लीड का टारगेट है वो कौन है? वाइफ, और डिसीजन मेकर कौन है? हस्बैंड। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल था इस बात को समझाने का कि भाई हमें ये जानना है कि डिसीजन मेकर कौन है। डिसीजन मेकर को जानने के बाद ना explain benefit of buying product, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बहुत सारे लोग प्रोडक्ट के फीचर गिनाने में लग जाते हैं, इस प्रोडक्ट में ये खासियत है, इसमें ये खासियत है, इसमें ये खासियत है। आपको अपने प्रोडक्ट की खासियत नहीं बतानी, आपको क्या बताना है, उन खासियतों से, उन विशेषताओं से कस्टमर को क्या बेनिफिट हो सकता है। जैसे हमारी sales टीम के कुछ लोग फो-, फोकस कर रहे थे कि हम स्टील किचन बनाते हैं, हम स्टील किचन बनाते हैं। मैंने कहा ये फोकस नहीं करना, आपको फोकस क्या करना है कि बायर को उससे क्या बेनिफिट है। कि सर अगर आप वुड किचन लगाएंगे तो टर्माइट लग जाएगी, आपकी मेहनत की कमाई दीमक ने खाई, तो स्टील किचन क्यों नहीं लगवाई। तो इस तरह की स्टेटमेंट हमने लिखना शुरू कर दिया अपने स्लोगन्स में। तो यहाँ क्या हुआ, हमने कस्टमर को प्रोडक्ट खरीदने के फायदे समझाए, फायदे नहीं समझाए, उस प्रोडक्ट को खरीदने से ग्राहक को क्या फायदा होगा ये समझाया। इसीलिए मैंने यहाँ लिखा है not feature advantage of product. ना तो आपको फीचर ना एडवांटेजेस ऑफ प्रोडक्ट बतानी है, बेनिफिट क्या होगा ये समझाना है। और हर व्यक्ति ना अपने बेनिफिट की बात समझना चाहता है। जो एक्सपर्ट सेल्समैन है वो पता क्या करते हैं, जब कंपनी का प्रोडक्ट सेल करते हैं तो वो ऐसा शो करते हैं कि वो कस्टमर के पाले में खड़ा है।
मतलब वो पूरा का पूरा सपोर्ट कस्टमर को कर रहा है। कंपनी से जितना मैं बेनिफिट दिला सकता हूँ दिलाऊंगा, जितना उसको निचोड़ सकता हूँ निचोड़ निचोड़ूंगा, जितना उनसे फ़ायदा आपको दिला सकता हूँ दिलाऊंगा, क्योंकि आप मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। कंपनी तो मुझे सैलरी देती है, पर मुझे सैलरी मिलेगी तब जब आपसे डील होगी। तो ये कई सेल्समैन जो होते हैं इसमें बड़े एक्सपर्ट होते हैं। तो ये एक्सपर्टीज अपनी sales टीम में या अपनी टेलीकॉलिंग टीम में आपको डालनी है कि कैसे वो ग्राहक को, मतलब ग्राहक के फेवर में खड़ा हो जाए कि मैं लड़के लाऊंगा कंपनी से आपके लिए बेनिफिट। आपने देखा होगा बहुत सारे एक्सपर्ट्स ऐसे होते हैं, आप भी जाते हो शर्ट ट्राई करने, ट्राउजर ट्राई करने, जीन्स ट्राई करने, वो ऐसे करता है कि आप लो सर, आपको पहले कन्विंस करेगा, कहेगा सर डिस्काउंट तो मैं करा दूंगा आप लो। मैंने एक बंदे की स्ट्रेटेजी देखी तो उसने इधर उधर देखा और कैलकुलेटर पे यूं कहा सर ये स्पेशल आपके लिए, ये स्पेशल आपके लिए। तो मुझे लगा अच्छा मैं बिल्कुल डिफरेंट हूँ यार, छुपा के मुझे डिस्काउंट बता रहा है। तो इसका बेनिफिट क्या हुआ, डील क्लोज कर ली उस बंदे ने, और उसके बाद में अप सेलिंग भी कर दी उसने, क्रॉस सेलिंग भी कर दी, बहुत सारे एक्स्ट्रा प्रोडक्ट भी दे दिए। अच्छा हाँ, अप सेलिंग क्रॉस सेलिंग के बारे में अगर नहीं पता है तो एक वीडियो मैंने पहले ऑलरेडी चैनल पर बनाया, उसको ज़रूर देख लो कि क्या होता है up selling and cross selling, एक ही ग्राहक से ज़्यादा माल कैसे बेचें और उसके प्राइस को कैसे इंक्रीज कराएं। ये बड़ी अच्छी स्ट्रेटेजी बहुत सारे सेल्समैन अपनाते हैं, इसीलिए पहले अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट किया, फिर मैंने आपको बताया करना कैसे है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, give the best offer to your client. अपने क्लाइंट को एक ऐसी बेस्ट ऑफर दो जैसा ऑफर कोई और नहीं दे सकता। अब आपको लगेगा बेस्ट ऑफर का मतलब सिर्फ डिस्काउंट है, ना ना ना, बेस्ट ऑफर का मतलब डिस्काउंट नहीं है। तीन तरह के ग्राहक हैं, price conscious, quality conscious and brand conscious. एक वो ग्राहक है जिसको सबसे सस्ता चाहिए, आप दुनिया का बेहतर से बेहतर माल दे दो, चाहिए उसे सस्ता, तो वो आपसे लेगा ही नहीं। क्वालिटी कॉन्शियस, अगर हाँ प्राइस कॉम्पीट कर सकते हैं तो वो आपसे लेगा। दूसरा है क्वालिटी कॉन्शियस, उसको ब्रांड से लेने देना नहीं है, प्राइस से लेने देना नहीं है, वो लेगा बेस्ट क्वालिटी, चाहे वो ए ब्रांड हो या बी ब्रांड हो। तो अगर आप क्वालिटी को फोकस करोगे तो आप आसानी से उसको क्लोज कर पाओगे। और थर्ड है ब्रांड कॉन्शियस, कि उसको एक पर्टिकुलर ब्रांड ही चाहिए, है ना। जैसे शूज़ में अगर कोई बोले उसको एडिडास चाहिए, उसको रीबॉक का कितने भी अच्छा शू दिखाओ वो एडिडास का ही शूज़ लेगा। तो ब्रांड कॉन्शियस, तो आपको ये समझना जरूरी है कि कंज्यूमर की साइकोलॉजी क्या है। फाइन। उसके बाद ask for Q and A, उसके मन के सवालों को जानो, उसके मन में क्या प्रश्न है, जो भी उसके सवाल है उनको सॉल्व करो, उसके सारे डाउट्स क्लियर करो, उसके सारी क्वेरीज जो उसकी हैं वो सारी सॉल्व करो। जब सॉल्व करेंगे तो आपका अटैचमेंट और अच्छा होगा, ट्रस्ट बिल्ड होगा आपका। और जब ट्रस्ट बिल्ड होगा तो आस्क for the sale. अभी लोग ट्रस्ट बिल्ड कर लेते हैं, सारी चीज़ें सॉल्व कर लेते हैं, डरते हैं कि यार सेल के लिए पिच करूँ अभी या ना करूँ। जैसे ही आपका ट्रस्ट बिल्ड हो तुरंत सेल के लिए पिच करो, और जैसे ही आप सेल के लिए पिच करेंगे और आपकी बॉन्डिंग अच्छी होगी तो वो sales डील आसानी से क्लोज होगी। उसके बाद क्लोज द डील, और हर व्यक्ति चाहता ही है कि भाई डील क्लोज करें। जब डील क्लोज हो तो उसको थैंक्स करें, बेस्ट सर्विसेज दें, अच्छा प्रोडक्ट, अच्छी क्वालिटी दें, और फिर उससे मांगना शुरू करें रेफरेंसेस। जितने रेफरल आपको आपका एग्जिस्टिंग क्लाइंट देगा उतना ज़्यादा वो रेफरल आसानी से डील होगा। उसके पीछे कारण है क्योंकि जिस व्यक्ति का रेफरेंस दिया हुआ है उसका ट्रस्ट भी उसमें जुड़ा हुआ है, और जुड़े हुए ट्रस्ट के साथ अगर कोई क्लाइंट मिलता है तो डील की पॉसिबिलिटी और आसान हो जाती है। ये भी समझना बहुत ज़रूरी है, इसको आपको फोकस करना है। ध्यान रखिएगा, सेल से रिलेटेड, marketing से रिलेटेड, ब्रांडिंग से रिलेटेड, प्रमोशन से रिलेटेड, टोटल business के आयाम से रिलेटेड बहुत सारे Videos इस चैनल पर आपको मिलने वाले हैं। हाँ, पर फॉलोअप की स्ट्रेटेजी के लिए दो स्पेशल वीडियो हैं कि सेल बढ़ाने के लिए फॉलोअप कैसे करें और फाइव स्टेप फॉलोअप क्या होता है। पांच ही बार फॉलो करना, डील क्लोज होगी। इन दोनों Videos को आप ज़रूर देख लें और फिर भी कोई डाउट रह जाए वो कमेंट बॉक्स में लिखें और हम उसको अच्छे से स्टडी करेंगे और कोशिश करेंगे कि आने वाली Videos में आपके सवाल का जवाब दें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि फ्रेंड्स, मैं अपने business टाइम से ना एक्स्ट्रा टाइम निकालता हूँ आपके लिए। मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, रनिंग एक फैक्ट्री और एक इंडस्ट्री को रन करता हूँ, पूरे इंडिया में इतने सारे शोरूम्स को रन करता हूँ, फ्रेंचाइजी मैंने सभी जगह दिए हुए हैं, मेटास ओवरसीज लिमिटेड का सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूँ। इतना सब कुछ होने के बाद ना मैंने एक चीज़ नोटिस की, और वो नोटिस क्या किया कि बहुत सारे successful business owner, industrialist, manufacturer, trader, exporter या प्रोफेशनल्स अपनी सक्सेस के सीक्रेट किसी के साथ शेयर नहीं करते। और मैंने डिसाइड किया था कि जब मैं सफलता हासिल करूंगा ना तो वो मैंने कैसे की मैं हर व्यक्ति को बताऊंगा, ताकि भारत के हर घर से एक बढ़िया बेहतरीन सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। इसीलिए अपने business टाइम से एक्स्ट्रा टाइम निकाल के आपके लिए Videos बनाता हूं, ताकि आप चीज़ों को सीखें, आप ग्रो करें। जब आप ग्रो करेंगे तो आपका परिवार ग्रो करेगा, आपका परिवार ग्रो करेगा तो भारत देश ग्रो करेगा। और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बने, पूरे विश्व में भारत का नाम फेमस हो। और इसीलिए आप इस चैनल को Mettas club doctor Amit Maheshwari channel को सब्सक्राइब करें। और आप लोगों के प्यार की वजह से हमने वन मिलियन सब्सक्राइबर का आंकड़ा पार कर लिया है। फिर भी कोई प्रश्न आपके मन में रह जाए तो उसको कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसको स्टडी करूंगा, मेरी sales टीम स्टडी करेगी, जो कंटेंट डिज़ाइन करती है वो टीम स्टडी करेगी और क्वेश्चन को सिलेक्ट करके आने वाली Videos में हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।